Hello traders, welcome back to the another intraday stock video. आज इस वीडियो में बात करेंगे कल के लिए कुछ बेहतरीन इंट्राडे स्टॉक जिस पे आप इंट्राडे ट्रेडिंग कर सकते हैं। और ट्रेडर्स आज जो स्टॉक ट्रेड करने देते उसका भी परफॉर्मेंस जानेंगे तो वीडियो पे आप पूरा बने रहे। और ट्रेडर्स अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो वहाँ भी जुड़े, आपको वहाँ निफ्टी और बैंक निफ्टी का इंपॉर्टेंट सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल देखने के लिए मिलता है और आपको वहाँ ट्रेड सेटअप और वहाँ पे आपको बहुत ही सारी ट्रेडिंग से रिलेटेड देखने के लिए मिलता है जो कि आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगी। तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो ट्रेडर्स पहले हम बात कर लेते हैं आज जो स्टॉक ट्रेड करने देते उसका परफॉर्मेंस कैसा रहा। तो आज का हमारा फर्स्ट स्टॉक था महिंद्रा की तरफ से, जिसमें हमें बाइंग पोजीशन ट्रिगर हुआ, जिसमें स्टॉक ने हाई बनाया लगभग ये थ्री डबल एट के पास। तो इसमें हमारा कोई सा टारगेट नहीं अचीव हुआ, इसमें हमें एसएल देखने को मिला। और ट्रेडर्स इसमें यहीं पे टेन लाइन मार्क कर दिए थे, इसमें हमें लेवल नहीं दिए थे। अगर आप इस लेवल के नीचे शॉर्ट सेल पोजीशन बनाए होंगे तो आपको एक अच्छा टारगेट देखने के लिए मिल गया होगा। अगर आप यहाँ पे ट्रेड किए होंगे तो आपको अच्छा प्रॉफिट देखने के लिए मिल गया होगा। तो आज के लिए हमारा सेकेंड स्टॉक ट्रेड करने दिए थे बजाज फिंजर की तरफ से, जिसमें हमें बाइंग पोजीशन ट्रिगर देखने को मिला, जिसमें हमारा ये लेवल था और ये दोनों टारगेट था, जबकि स्टॉक ने हाई बनाया लगभग ये 1492 के पास। तो इसमें हमारा सारा टारगेट अचीव हुआ और ये स्टॉक हमारा जैकपॉट भी साबित हुआ। इसमें जिसने भी ट्रेड किए होंगे अच्छा खासा प्रॉफिट बुक किए होंगे। अगर ट्रेडर्स आप प्रॉफिट बुक किए होंगे तो नीचे आप कमेंट करके बता सकते हैं। तो आज के लिए हमारा थर्ड स्टॉक था इंडसइंड बैंक की तरफ से, जिसमें भी हमें बाइंग पोजीशन ट्रिगर देखने को मिला, जिसमें हमारा ये लेवल पर बाइंग पोजीशन था और ये दोनों टारगेट था, जबकि स्टॉक ने हाई बनाया लगभग ये 1343 के पास ही। तो इसमें भी हमारा सारा टारगेट अचीव हुआ, इसमें भी हमारा एक अच्छा खासा प्रॉफिटेबल रहा। अगर आप प्रॉफिट बुक किए होंगे तो नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। तो आज का हमारा फोर्थ स्टॉक था रिलायंस की तरफ से, जिसमें हमें बाइंग पोजीशन ट्रिगर देखने को मिला। इसमें ट्रेडर्स हमें रिटेस्ट हुआ और फिर से लेवल जो है एक अच्छा बाउंस बैक दिखाया, जिसमें हमारा ये लेवल था और ये दोनों टारगेट था, जबकि स्टॉक ने हाई बनाया लगभग 2523 के पास। तो इसमें हमारा सारा टारगेट अचीव हुआ और ये भी स्टॉक हमारा जैकपॉट साबित हुआ। तो ट्रेडर्स आज हमारा चार में से दो स्टॉक जैकपॉट साबित हुआ और सब में हमें सक्सेसफुली टारगेट अचीव देखने को मिला। तो ट्रेडर्स अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा ले और बेल आइकन और टेलीग्राम चैनल से भी नहीं जुड़े हैं तो वहाँ भी जुड़े। तो ट्रेडर्स अब हम बात कर लेते हैं कल के लिए कुछ बेहतरीन इंट्राडे स्टॉक जिस पे आप कल के सेशन में इंट्राडे ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो कल के लिए हमारा फर्स्ट इंट्राडे स्टॉक हो जाएगा एचडीएफसी बैंक की तरफ से। पहले इसको 15 मिनट के टाइम फ्रेम में देखे तो एक ट्रेंड लाइन को ये मल्टीपल टाइम रेजिस्टेंस करते हुए आ रहा था। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये बार बार मल्टीपल टाइम यहाँ रेजिस्टेंस को रिटेस्ट कर रहा था और ये जो ट्रेंड लाइन को ये ब्रेकआउट भी दिखा दिया है। और यहाँ पे एक हॉरिजॉन्टल रेजिस्टेंस जो क्या है, यहाँ पे भी हॉरिजॉन्टल रेजिस्टेंस को ये मल्टीपल टाइम यहाँ रिटेस्ट कर रहा है। अगर कल के सेशन में चांस है ये रेजिस्टेंस को ब्रेकआउट करके ऊपर निकलता है तब इसमें एक अच्छा मोमेंटम देखने के लिए मिल सकता है। तो कल इसमें आप बाइंग पोजीशन बना सकते हैं, जिसमें हमारा लेवल हो जाएगा 1610 से ऊपर हमारा फर्स्ट टारगेट रखेंगे 1614 का, सेकेंड टारगेट रखेंगे 1618 का और इसमें स्टॉप लॉस रखेंगे 1606 का। तो अगर ये कल के सेशन में ये ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट करके ऊपर निकलता है, तब इसमें आपको बाइंग पोजीशन के लिए जाना है। तो कल के लिए हमारा ये फर्स्ट इंटरडे स्टॉक हो जाएगा, तो कल आप इसे जरूर टैग करें। तो कल के लिए हमारा सेकेंड इंटरडे स्टॉक हो जाएगा एसबीआई लाइफ इंश्योरेंस के तरफ से। इसको 15 मिनट के टाइम फ्रेम में देखें तो इसमें भी एक अच्छा खासा पैटर्न बनता हुआ देखने के लिए मिल रहा है, जो symmetrical triangle kind of pattern है। ये जो ट्रेंड लाइन जो है ये मल्टीपल टाइम ये रेजिस्टेंस की तरह ये फॉलो कर चुका है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। फर्स्ट टाइम रिटेस्ट किया, फिर ये सेकेंड टाइम, ये थर्ड टाइम और यहाँ पे मल्टीपल टाइम कर रहा है। अगर कल के सेशन में ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट होकर ऊपर निकलता है तब इसमें आपको बाइंग पोजीशन के लिए जाना है, जिसमें हमारा लेवल हो जाएगा 1245 से ऊपर हमारा फर्स्ट टारगेट रखेंगे 1248 का, सेकेंड टारगेट रखेंगे 1252 का और इसमें स्टॉप लॉस रखेंगे 1241 का। तो अगर ये ब्रेकआउट होके ऊपर निकलता है तब इसमें आपको बाइंग पोजीशन बना लेना है। और इसमें ट्रेडर्स देखें तो ये ट्रेंड लाइन जो है ये मल्टीपल टाइम ये काफ़ी लंबे टाइम से ये रेजिस्टेंस सपोर्ट की तरफ फॉलो कर चुका है। आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे मल्टीपल टाइम ये सपोर्ट की तरफ फॉलो कर चुका है। फर्स्ट टाइम रिटेस्ट किया, फिर ये सेकेंड टाइम और ये थर्ड टाइम। अगर कल के सेशन में ये ट्रेंड लाइन को नीचे से ब्रेक डाउन करेगा तब इसमें आपको शॉर्ट सेल पोजीशन बना के चल सकते हैं, जिसमें हमारा लेवल हो जाएगा 1238 से नीचे हमारा फर्स्ट टारगेट रखेंगे 1234 का, सेकेंड टारगेट रखेंगे 1230 का और इसमें स्टॉप लॉस रखेंगे 1242 का। तो कल ये नीचे ब्रेकडाउन करता है तब इसमें आपको शॉर्ट सेल पोजीशन बना के चलना है। तो कल के लिए हमारा ये सेकेंड इंटरडे स्टॉक हो जाएगा, तो कल आप इसे जरूर टैग करें। तो कल के लिए हमारा थर्ड इंटरडे स्टॉक हो जाएगा सन फार्मा की तरफ से। इसको 15 मिनट के टाइम फ्रेम में देखें तो इसमें एक अच्छा खासा पैटर्न बनता हुआ देखने के लिए मिल रहा है। तो ट्रेडर्स ये कौन सा पैटर्न है आपको नीचे कमेंट करके बताना है। ये जो नेकलाइन है, ये नेकलाइन का अगर नीचे ब्रेकडाउन करता है तब इसमें आपको शॉर्ट सेल पोजीशन बना के चलना है। ये एक बेरिश बेरिश पैटर्न है, आपको ये नेकलाइन को जब भी ये ब्रेकडाउन करेगा तो एक अच्छा मूव देखने के लिए मिल सकता है, जिसमें हमारा लेवल हो जाएगा 985 से नीचे। हमारा फर्स्ट टारगेट रखेंगे 982 का, सेकेंड टारगेट रखेंगे 979 का और उसमें स्टॉप लॉस रखेंगे 989 का। तो अगर ये नेकलाइन को नीचे ब्रेकडाउन करेगा तब इसमें आपको शॉर्ट सेल पोजीशन बना के चल सकते हैं। अगर ये ब्रेकडाउन नहीं करता है मार्केट अपोजिट ऊपर जाएगा, फिर यहाँ से यहीं से रिवर्स होके तब आपको इस लेवल के ऊपर आपको बाइंग पोजीशन बना के चल सकते हैं, जो लेवल हो जाएगा 990 के ऊपर। तो कल के लिए हमारा ये थर्ड इंटरडे स्टॉक हो जाएगा, तो कल आप इसे जरूर टैग करें। तो कल के लिए हमारा फोर्थ इंटरडे स्टॉक हो जाएगा मुथूट फाइनेंस की तरफ से। इसको आज देखें तो ये एक अच्छा अच्छा रेलिंग में ये ट्रेड किया है और ये कल के सेशन में एक रेजिस्टेंस को ये रिटेस्ट कर रहा है। अगर कल के सेशन में ये भी रेजिस्टेंस को ब्रेकआउट करके दिखाता है तो फिर से इसमें एक अच्छा मूव देखने के लिए मिल सकता है। तो अगर ये कल रेजिस्टेंस को ब्रेकआउट करेगा तब इसमें आपको बाइंग पोजीशन के लिए जाना है, जिसमें हमारा लेवल हो जाएगा 1160 से ऊपर हमारा फर्स्ट टारगेट रखेंगे 1164 का, सेकेंड टारगेट रखेंगे 1168 का और इसमें स्टॉप लॉस रखेंगे 1156 का। तो अगर ये ब्रेकआउट होके ऊपर निकलता है तब इसमें आपको बाइंग पोजीशन के लिए जाना है। अगर ये ब्रेकआउट नहीं होता है और मार्केट निगेटिव साइड जाता है तब इसमें आपको शॉर्ट सेल पोजीशन बना के चल सकते हैं, जिसमें हमारा लेवल हो जाएगा 1150 से नीचे हमारा फर्स्ट टारगेट रखेंगे 1146 का, सेकेंड टारगेट रखेंगे वन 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 फोर टू का और इसमें स्टॉप लॉस रखेंगे 1144 का। तो कल के लिए हमारा ये फोर्थ इंटरडे स्टॉक हो जाएगा, तो कल आप इसे जरूर टैग करें। और ट्रेडर्स अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा ले और टेलीग्राम चैनल से भी नहीं जुड़े हैं तो वहाँ भी जुड़े, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।